राजस्थान के जैसलमेर जिला मोहनगढ़ तहसील एसएलडी नहर जिस पे ज़मीन बिकाऊ है, प्लेन ज़मीन है, साठ बीघे ज़मीन है, प्लेन एरिया है बिल्कुल। कमांड ज़मीन है, जिस भाई को ज़मीन लेनी हो तो संपर्क करें और पानी नहर का लगता है और स्टैंडर्ड बीघा है, बड़ा बीघा है, जिसमें राजस्थान का बड़ा बीघा है, एक सौ पैंसठ इंटू एक सौ पैंसठ का साइज़ रहेगा। और सामान्य कैटेगरी की है, कोई भी कास्ट ले सकता है। इसमें जीरे की खेती हो जाती है, इसब की खेती हो जाती है, सरसों हो जाता है और चने हो जाते हैं सर्दी की फ़सल में। और गर्मी के अंदर ग्वार वगैरह हो जाता है, ग्वार बो सकते हो, तिल बो सकते हो, ये फ़सलें होती है। तो अच्छा एरिया है, टॉप का एरिया है, किसी प्रकार की कोई इशू नहीं है, सामान्य कैटेगरी की है, कोई भी कास्ट खरीद सकता है, राजस्थान का बंदा खरीद सकता है, राजस्थान के अलावा कोई भी बंदा नहीं ले सकता। राजस्थान का निवासी होना चाहिए इस ज़मीन को लेने के लिए। तो ये भाई लोगों, ये ज़मीन पूरा प्लेन एरिया है और सामान्य कैटेगरी है और बाज़ार से करीबन पड़ेगा दो किलोमीटर और रोड से पड़ेगा बिल्कुल पास में, जस्ट ज़्यादा दूरी नहीं है। मिनी बाज़ार है, स्टैंड बना हुआ है जिसमें दुकानें दुकानें हैं, लगभग पचास साठ दुकानें हैं, इतना कस्बा है। और वहाँ से बस बस आती है, स्टैंड बना हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है किसी आना जाने में और किसी प्रकार इशू नहीं है। और इसके अंदर 95 परसेंट हिंदू लोग रहते हैं, पूरा हिंदू का एरिया है, अच्छा एरिया है और किसी प्रकार का इशू नहीं है और प्लेन एरिया है। ट्यूबवेल का वाटर लेवल रहेगा करीबन पचास फुट से पानी नीचे है, मीठा पानी है, पानी मिल जाएगा, पानी है, ट्यूबवेल कई जगह हुआ है। और ये लगभग ज़्यादातर बाहर वालों की ज़मीन है, इन्वेस्टमेंट के तौर पे छोड़ी हुई है, जिस वजह से खेती बहुत कम करते हैं इस एरिया में। और आपको खेती करने के लिए ज़मीन मिल जाएगी, आपको सौ बीघा, चार सौ बीघा, दो सौ बीघा कितनी चाहिए उतनी ज़मीन मिल जाएगी, खुली ज़मीन, यहाँ खेती कर सकते हैं। सर्दी की फसल अच्छी हो जाती है यहाँ, गर्मी के लिए तो ग्वार बो के छोड़ना पड़ता है या तिल बो के छोड़ना पड़ता है। एरिया सारा प्लेन है, दूर दूर से दिखाई दे रहा है, पूरा प्लेन एरिया है और किसी प्रकार का यहाँ डिस्प्यूट नहीं है और शांत एरिया है।